नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Tiwari Academy में। आज हम बात करेंगे कक्षा सात के लिए हिंदी व्याकरण की ये जो श्रृंखला है, इसमें अध्याय ग्यारह की, जिसका शीर्षक है सर्वनाम यानी प्रोनाउन। निम्नलिखित वाक्यों को ध्यान से पढ़िए। वह कहाँ जा रहा है? गरीब को कुछ दे दो। यह मेरी गुड़िया है, मैं स्वयं चला जाऊंगा। अब आप देख रहे हैं कि यह जो वाक्य है, इसमें वह, कुछ, मेरी, स्वयं, किसी न किसी संज्ञा के बदले ये सारे शब्द प्रयोग में लाए गए हैं। संज्ञा क्या होती है? किसी भी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। लेकिन जब भी हम, जैसे मान लीजिए पहला वाक्य है यहाँ पे, वह वह कहाँ जा रहा है, यहाँ पे वह की जगह अगर रोहन होता, रोहन कहाँ जा रहा है, तो आप कहते कि रोहन जो है वह संज्ञा है। लेकिन संज्ञा के स्थान पर, यानी रोहन के स्थान पर यहाँ पे वह शब्द का प्रयोग किया गया है। तो यह कुछ ऐसे शब्द हैं यहाँ पर, जैसे वह, गरीब, यह, मैं, मेरी, जो किसी न किसी संज्ञा के बदले प्रयुक्त हुए हैं। इन्हें ही हम सर्वनाम कहते हैं, यानी प्रोनाउन। अगर कोई आपसे पूछे कि सर्वनाम की परिभाषा बताइए, एक वाक्य में आप कहेंगे संज्ञा के बदले प्रयोग किए जाने वाले शब्दों को सर्वनाम कहते हैं। अब सर्वनाम के भेद को समझ लेते हैं कि सर्वनाम के कितने भेद हैं। तो समझिएगा कि इसके छह भेद हैं। पहला है पुरुषवाचक सर्वनाम, दूसरा है निश्चयवाचक सर्वनाम, फिर है अनिश्चयवाचक सर्वनाम, चौथा है प्रश्नवाचक सर्वनाम, पांचवा है संबंधवाचक सर्वनाम और छठा है निजवाचक सर्वनाम। अब एक एक करके समझते हैं इन छहों भेदों को। सबसे पहले बात करते हैं पुरुषवाचक सर्वनाम की, जिसे आप अंग्रेजी में पर्सनल प्रोनाउन भी कह सकते हैं। तो ये क्या होते हैं? जिस सर्वनाम से पुरुष यानी बातचीत या लेख के क्रम में बोलने वाले, सुनने वाले या जिसके विषय में कहा जाए उसका ज्ञान हो, उसे पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। मान लीजिए कोई बातचीत हो रही है और उसमें हमें यह पता चल जाए कि बोलने वाला कौन है या सुनने वाला कौन है या जिसके बारे में कहा जा रहा है, जिसके बारे में बात हो रही है वो कौन है। इन तीनों का ज्ञान अगर हमें कुछ शब्द करवाते हैं तो हम कहेंगे कि वे पुरुषवाचक सर्वनाम हैं। जैसे एक वाक्य है, मैंने तुम्हें उसकी कलम दी। यहाँ पे मैं कहने वाले के लिए प्रयुक्त हुआ है, तुम सुनने वाले के लिए, और उस उस व्यक्ति के लिए जिसकी चर्चा हो रही है। अतः ये तीन पुरुषवाचक सर्वनाम कहलाएंगे। कौन-कौन से? मैं, तुम और उस।
इसके बाद में पुरुषवाचक सर्वनाम के भी कुछ भेद हैं, उन्हें भी समझ लेते हैं। पुरुषवाचक सर्वनाम के तीन भेद यानी प्रकार हैं। पहला है उत्तम पुरुष, फिर है मध्यम पुरुष और तीसरा है अन्य पुरुष। अब ये उत्तम पुरुष क्या है? तो समझिएगा कि बोलने या लिखने वाला स्वयं के लिए जिस सर्वनाम का प्रयोग करता है वह उत्तम पुरुष कहलाता है। तो अब स्वयं के लिए प्रयोग कर रहा है तो कौन-कौन से शब्द आ जाएंगे? मैं, मैंने, मेरा, हम, हमने और हमारा। इससे अधिक तो कोई शब्द आएंगे नहीं, है ना। इससे अधिक से मेरा मतलब है कि इससे हटके कोई शब्द का प्रयोग नहीं किया जाएगा। इसी तरह के शब्द आएंगे और भी जो आएंगे, तो ये सब के सब उत्तम पुरुष में आएंगे। फिर है मध्यम पुरुष। अब ये क्या है? जिसे संबोधित कहा या लिखा जाता है संबोधित करके, उसे मध्यम पुरुष कहते हैं। जैसे तू, तुम, आप, इस तरह से। जब भी आप किसी को संबोधित करेंगे तो आप इन्हीं शब्दों का प्रयोग करेंगे। इसके बाद में है अन्य पुरुष। अब ये क्या है? जिसके विषय में कहा या लिखा जाता है, यानी अब जिसके विषय में बात हो रही है उसे अन्य पुरुष कहेंगे। जैसे वह, वे, यह, ये, जो, सो, कुछ, कौन, कोई आदि। अब ये समझ लेने के बाद में कि पुरुषवाचक सर्वनाम क्या है और उसके भेद क्या हैं, अब बात करते हैं निश्चयवाचक सर्वनाम की, यानी डेमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन। अब ये ऐसे सर्वनाम हैं जिनका प्रयोग किसी निश्चित संज्ञाओं के स्थान पर किया जाता है, उन्हें निश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे कुछ शब्द हैं यह, वह, इस तरह से। फिर है अनिश्चयवाचक सर्वनाम, यानी इनडेफिनिट प्रोनाउन। अब ये वे सर्वनाम हैं जो किसी निश्चित संज्ञा का बोध कराने में सक्षम नहीं होते, जैसे कोई, कुछ, इस तरह से। फिर आता है प्रश्नवाचक सर्वनाम, यानी इंटरोगेटिव प्रोनाउन। अब ये वो सर्वनाम है जो वाक्य में किसी दूसरी संज्ञा या सर्वनाम से संबंध बताता है। संबंधवाचक सर्वनाम इसीलिए इसे कहेंगे, ठीक है। तो ये संबंधवाचक हो गया, जैसे जो, सो, जैसा, वैसा आदि, ठीक। अब जो सर्वनाम स्वयं का बोध कराए उसे निजवाचक सर्वनाम कहेंगे, जैसे आप ही, स्वयं ही, खुद, अपने आप आदि, इस तरह से। अब समझिए सर्वनाम से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बातें। आदर प्रकट करने के लिए संज्ञा की तरह सर्वनाम का प्रयोग भी बहुवचन में होता है, जैसे वे मेरे पापा हैं, इस तरह से। लिंग के कारण सर्वनाम में कोई परिवर्तन नहीं होता, जैसे वह लड़का है, वह लड़की है, दोनों ही वाक्य में वह आ रहा है, वह में कोई बदलाव नहीं हुआ। बल देने के लिए दो कोई और दो कुछ के बीच में न जोड़ दिया जाता है, जैसे कोई ना कोई, कुछ ना कुछ आदि।
विभक्तियां सर्वनाम शब्दों के साथ जोड़कर लिखी जाती हैं, जैसे उसका, मैंने आदि। और कोई और किन्हीं सर्वनामों का प्रयोग सजीव प्राणियों के लिए किया जाता है। जहां भी ये शब्द आ जाए आप समझिए कि कोई सजीव प्राणी की बात हो रही है। कुछ का प्रयोग निर्जीव पदार्थों के लिए किया जाता है। इसके बाद में लिखा है सर्वनाम शब्दों की रूप रचना। जैसे पुरुषवाचक सर्वनाम में उत्तम पुरुष लेके चलते हैं मैं को। अब क्या होगा, कारक की बात करेंगे तो कर्ता के लिए एक वचन में हो जाएगा मैं या मैंने, और बहुवचन में हो जाएगा हम, हमने। कर्म में बात करेंगे तो मुझे या मुझको हो जाएगा, और बहुवचन में हो जाएगा हम और हमको। करण की बात करें तो एक वचन में हो जाएगा मुझे या मेरे द्वारा, और बहुवचन में हो जाएगा हमें, हमारे द्वारा। अगर संप्रदान की बात करें तो एक वचन में हो जाएगा मुझसे, मुझको या मेरे लिए, और बहुवचन में हो जाएगा हमें, हमको या हमारे लिए। अपादान की बात करें तो एक वचन में हो जाएगा मुझसे और बहुवचन में हो जाएगा हमसे। कारक की बात करें तो हो जाएगा संबंध, है ना। संबंध में अगर देखें, मैं की अगर बात करें एक वचन में तो मेरा, मेरी, मेरे हो जाएगा, और बहुवचन में हो जाएगा हमारा, हमारी, हमारे। अधिकरण की अगर बात करें कारक में तो मैं के लिए एक वचन हो जाएगा मुझ में या मुझ पर, और बहुवचन हो जाएगा हम में या हम पर। सर्वनाम शब्दों में संबोधन तो खैर नहीं होता, ठीक। अब मध्यम पुरुष की बात करें तू के लिए, तो कर्ता के लिए हो जाएगा एक वचन में तू, तूने, और बहुवचन में हो जाएगा तुम, तुमने। कर्म में अगर बात करें तो हो जाएगा एक वचन में तुझे, तुमको, और बहुवचन में हो जाएगा तुम्हें, तुमको। अगर करण के लिए बात करें तो एक वचन में हो जाएगा तुझसे, तेरे द्वारा, और बहुवचन में हो जाएगा तुमसे, तुम्हारे द्वारा। संप्रदान के लिए बात करें तो एक वचन में हो जाएगा तुझे, तेरे लिए, और बहुवचन में हो जाएगा तुमसे, तुम्हारे लिए। अपादान की बात करें तो एक वचन में हो जाएगा तुझसे और बहुवचन में हो जाएगा तुमसे। संबंध के लिए बात करें तो एक वचन में होगा तेरा, तेरी, तेरे, और बहुवचन में हो जाएगा तुम्हारी, तुम्हारा, तुम्हारे। अधिकरण की बात करें तो तुझ में, तुझ पर, और बहुवचन में हो जाएगा तुम्हें और तुम पर। संबोधन नहीं होता, है ना। इसके बाद में लिखा हुआ है अन्य पुरुष के लिए, जैसे कि वह हो गया। अब अगर कारक की बात करें तो कर्ता के लिए देखेंगे तो एक वचन में होगा वह या फिर उसने, और वही बहुवचन में हो जाएगा वे या उन्होंने। कर्म के लिए बात करें तो एक वचन में हो जाएगा उसे या उसको, और बहुवचन में हो जाएगा उन्हें या उनको। करण में अगर बात करें तो एक वचन में हो जाएगा उससे या उसके द्वारा, और बहुवचन में हो जाएगा उनसे, उनके द्वारा। संप्रदान की बात करें एक वचन में हो जाएगा वह के लिए उसको, उसे, उसके लिए, और बहुवचन में हो जाएगा उनको, उन्हें, उनके लिए। अपादान के लिए हो जाएगा उससे एक वचन में, और बहुवचन में हो जाएगा उनसे। संबंध के लिए हो जाएगा एक वचन में उसका, उसकी, उसके, और बहुवचन में हो जाएगा उनका, उनकी, उनके। अधिकरण के लिए बात करें तो उसमें उस पर एक वचन में और बहुवचन में उनमें उन पर, इस तरह से।
फिर है निश्चयवाचक सर्वनाम, जैसे कि यह। अब अगर इसकी बात करें तो कर्ता में हो जाएगा यह इसने और बहुवचन में हो जाएगा ये इन्होंने। कर्म के लिए बात करें तो एक वचन में होगा इसे इसको और बहुवचन में हो जाएगा इन्हें इनको। करण के लिए बात करें तो एक वचन में होगा इससे इसके द्वारा और बहुवचन में हो जाएगा इनसे इनके द्वारा। संप्रदान में हो जाएगा एक वचन में इसे इसके लिए या इसको और बहुवचन में हो जाएगा इन्हें इनके लिए या फिर इनको। अपादान की बात करें तो एक वचन में हो जाएगा यह के लिए इससे और बहुवचन में होगा इनसे। संबंध की बात करें तो होगा इसका, इसकी, इसके और बहुवचन में हो जाएगा इनका, इनकी, इनके। वही अधिकरण में हो जाएगा इसमें इस पर और बहुवचन में होगा इनमें और इन पर। इसके बाद है अनिश्चयवाचक सर्वनाम जैसे कोई। अगर इसको हम कारकों में देखें अलग अलग वचनों में और बहुवचनों में तो कैसे होगा? कर्ता के लिए या तो यहाँ पे कोई प्रयोग में आएगा या किसी ने, और बहुवचन के लिए आ जाएगा कोई या फिर किन्होंने। कर्म के लिए एक वचन की बात करें तो होगा किसी को और बहुवचन में हो जाएगा किन्हीं को। करण में अगर बात करें तो किसी से किसी के द्वारा इस तरह से लिखेंगे एक वचन में, और बहुवचन में उसी का हो जाएगा किन्हीं से किन्हीं के द्वारा। संप्रदान की बात करें तो एक वचन में होगा किसी को किसी के लिए और बहुवचन में हो जाएगा किन्हीं को किन्हीं के लिए। अपादान की बात करें तो इसमें हो जाएगा किसी से और बहुवचन में हो जाएगा किन्हीं से। संबंध के लिए बात करें तो आएगा किसी किसी की, किसी से, किसी के और बहुवचन में हो जाएगा किन्हीं का, किन्हीं की, किन्हीं के। अधिकरण में देखेंगे तो किसी में किसी पर और बहुवचन में हो जाएगा किन्हीं में किन्हीं पर, इस तरह से। इसके बाद में संबंधवाचक सर्वनाम जैसे जो। अब यहाँ पे कारकों की बात करें तो कर्ता के लिए हो जाएगा एक वचन में जो या जिसने, बहुवचन में यही हो जाएगा जो या जिन्होंने। कर्म की बात करें तो होगा जिसे जिसको और बहुवचन में हो जाएगा जिन्हें जिनको। करण के लिए बात करें तो जिससे जिसके द्वारा एक वचन में और बहुवचन में जिनसे जिनके द्वारा। संप्रदान की बात करें तो जिसको जिसे जिसके लिए ऐसा होगा और बहुवचन में होगा जिनको जिन्हें जिनके लिए ऐसा। अपादान की बात करें तो उसमें होगा जिससे जिनसे। संबंध की बात करें जिसका जिसकी जिसके, इस तरह से होगा। बहुवचन में होगा जिनका जिनकी जिनके। अधिकरण के लिए यही हो जाएगा जिसमें जिस पर एक वचन में और बहुवचन में होगा जिनमें और जिन पर। अगर प्रश्नवाचक सर्वनाम की बात करें जैसे कौन, तो कर्ता के लिए हो जाएगा कौन किसने, बहुवचन होगा कौन किन्होंने। कर्म के लिए होगा किसे किसको एक वचन में और बहुवचन में होगा किन्हें किनको। करण के लिए बात करें तो किससे किसके द्वारा और बहुवचन में हो जाएगा किनसे किनके द्वारा। संप्रदान में होगा किसे किसको किसके लिए, बहुवचन में हो जाएगा किन्हें किनको किनके लिए। अपादान में हो जाएगा किससे, बहुवचन में हो जाएगा किनसे। संबंध में होगा किसका किसकी किसके और बहुवचन में होगा किनका किनकी किनके। अधिकरण में यही हो जाएगा किसमें किस पर और बहुवचन में होगा किन में किन पर। इसके बाद में आता है निश्चयवाचक सॉरी निजवाचक सर्वनाम। और अगर हम इसकी बात करें तो इसमें आप देखेंगे कारक है जैसे कर्ता, दोनों वचनों में समान रूप आएगा आप। कर्म के लिए हो जाएगा अपने को, करण के लिए हो जाएगा अपने से अपने द्वारा, संप्रदान में हो जाएगा अपने को अपने लिए, अपादान में अपने से, संबंध में अपना, अपने अपनी और अधिकरण में अपने में और अपने पर, इस तरह से होगा। तो ये हमने अलग अलग कारकों के साथ में वचनों को भी देख लिया। तो आप समझ गए होंगे कि सर्वनाम क्या होते हैं। आप ज़रूर इस वीडियो की लिंक को शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों, मित्रों, साथियों, सहपाठियों, परिजनों के साथ, ताकि वे लोग भी देख पाएँ इस वीडियो को और समझ पाएँ इस जानकारी को। बाकी मेरी आपसे फिर जल्दी मुलाकात होगी अगले नए वीडियो में नए अध्याय के साथ, नई जानकारी में। और तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार।